ये प्यारा सा आई मेकअप आप लोग देख रहे होंगे ना कि जो कि रॉयल ब्लू कलर में है और रॉयल ब्लू कलर के आई मेकअप्स ना गर्ल्स को बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं। लेकिन आपको ऐसा लग रहा होगा ना देखने के बाद कि ये जो आई मेकअप है बहुत ज़्यादा टफ होगा या हमसे नहीं होगा। ये कमेंट तो बहुत ज़्यादा आता है कि हमसे नहीं होगा। तो ये चीज़ आप हटा दो और ट्राई करना शुरू करो। सबसे पहले हम आईब्रोज़ को फिल करेंगे अनास्तासिया के इस फॉर्मेट से और जो मैं ब्रश यूज़ कर रही हूँ वो है प्रॉस ब्यूटी का पी फिफ्टीन नंबर का ब्रश है। एंगुलर शेप का ब्रश है, बहुत ही अच्छा ब्रश है और पतला ब्रश है। इससे आप अपनी आईब्रोज को बहुत इजीली और बहुत परफेक्टली ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है? कुछ इस तरीके से हमने शेप बनाई। अब आप इनकी आईब्रोज देख सकते हो कि इतनी ज़्यादा फिल मतलब बनी हुई नहीं है, थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा हेयर हैं जो कि हमारे कंसीलर से कवर हो जाते हैं। अब थिक कंसिस्टेंसी, थिक मतलब होता है जो थोड़ा सा गाढ़ा जिसको बोलते हैं ना, वो वैसा कंसीलर। तो उसका फ़ायदा ये भी है कि ये जो हेयर्स है ना ये दिखेंगे नहीं बाद में। अब मैं यहाँ पर क्राइलोन सुप्रा का शेड यूज़ कर रही हूँ एफ एस ट्वेंटी नाइन और कुछ इस तरीके से मैंने इसको अप्लाई किया तो इनकी कंसिस्टेंसी भी काफ़ी थिक होती है। और एक छोटा सा फ्लैट ब्रश मेरे पास है, ये किसी कंपनी का ब्रश नहीं है, इसमें ब्रांड नेम मेंशन ही नहीं है, अगर होता तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करती। इस तरीके से अप्लाई किया और आई बेस बनाया। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि आई बेस आपको ना हमेशा फेयर शेड का लेना चाहिए, तो वैसे ही मैंने यहाँ पर इनके कलर टोन से फेयर शेड का कंसीलर लिया और इस तरीके से अप्लाई किया। अब आप कहोगे कि ये सुप्रा वाले तो फाउंडेशन होते हैं, तो ये ना ऑल इन वन पैलेट होती है। आप इनको चाहो तो एज अ कंसीलर यूज़ कर लो, as a colour corrector use कर लो, एज अ फाउंडेशन यूज़ कर लो, किसी भी तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। अपर साइड में भी हमने यहाँ पर फिनिशिंग दी है क्योंकि हमें सिर्फ आई मेकअप करना है। अगर आपको पूरा बेस मेकअप करना होता तो अपर साइड में आपको ऑलरेडी वैसे ही बेस बन जाता और उसके बाद आप फिनिशिंग दे सकते थे। अब हम एक छोटा ब्यूटी ब्लेंडर लेंगे और इस प्रोडक्ट को यहाँ पर ब्लेंड करेंगे। आपको ना क्या ध्यान रखना है कि जैसे छोटे स्पेस के लिए छोटे-छोटे टूल्स रखने चाहिए, बड़ी जगह के लिए बड़े-बड़े टूल्स रखने चाहिए, वैसे ही ब्रशेस और ब्यूटी ब्लेंडर्स का भी होता है कि आई के लिए आप छोटे-छोटे ब्लेंडर्स रख सकते हो और कोई इतने महंगे नहीं होते, ये सत्तर अस्सी रुपये का पूरा डिब्बा आ जाता है और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलता है। अब मेरे पास ना जस्ट गोल्ड की ये एक कलरफुल कोल काजल थी जो कि बहुत अच्छी लग रही थी मुझे दिखने में, तो मैंने सोचा कि यार हर कंपनी क्लेम करती है कि स्मज प्रूफ है, स्मज प्रूफ है, लेकिन थोड़ी बहुत स्मज तो होती ही होती है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इससे Smokey Eyemakeup करूँ और Smokey Eyemakeup में तो स्मज करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसलिए मैंने ना सिंपली क्या किया कि क्रीज लाइन पर डायरेक्टली इसको इस तरीके से एक उल्टा सी क्रिएट कर दिया और इसके अंदर ये फिल कर दिया। तो मैंने ये डिसाइड किया था कि मैं बाद में ना इसको स्मज करूँगी और स्मज करते करते ये थोड़ा बहुत तो फैल ही जाएगा और उसके बाद जो है मेरा Smokey Eyemakeup कंप्लीट हो जाएगा।
लेकिन जब मैंने ब्रश निकाला ना इसको स्मज करने के लिए, तो मैं ना देख के हैरान रह गई कि ये इतनी ज़्यादा मतलब कवरेज कैसे हो सकती है। एज it is रहा, अपनी जगह से ये टच से मस्त नहीं हुआ। ये देख सकते हो कितना हार्डली मैं यहाँ पर ब्रशेस चला रही हूँ, आप लोगों को दिख रहा होगा ना, ये देखो। लेकिन ये जो जैसे लगाया वैसे ही लास्ट में मजबूरी में मुझे क्या करना पड़ा कि ब्राउन कलर का आई शेडो लिया और उसके बाद इससे मैंने एक आउटर लाइन ड्रॉ की कुछ इस तरीके से, क्योंकि मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं बच रहा था। कई बार ना जब हम रियल वर्क करते हैं तो भी हमारे साथ ऐसा होता है, तो इसलिए आप जब भी कुछ नए प्रोडक्ट खरीदते हो पहले उसका डेमो में यूज़ ज़रूर किया करो, डायरेक्ट क्लाइंट पर यूज़ मत किया करो, चाहे वो ग्लिटर हो, काजल हो, फाउंडेशन हो, आई शेडो हो, कुछ भी हो। अब अगर यही सिचुएशन मेरी डायरेक्ट क्लाइंट के साथ हो जाती तो सोचो कितना टाइम वेस्ट होता। तो आपको पहले डेमो में उसको यूज़ करना है, प्रैक्टिस में यूज़ करना है, स्पेशली नए प्रोडक्ट को, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि इसका रिजल्ट कैसा आ रहा है, ठीक है। अब मैंने ब्राउन से मुझे थोड़ा सा ऐसा लग रहा था कि ये ना आई मेकअप थोड़ा फीका फीका सा लग रहा है, तो मैंने इसमें थोड़ा सा ऑरेंज कलर लिया और आउटर लाइन पे ऑरेंज कलर ब्लेंड कर दिया। ऑरेंज कलर डालने से थोड़ा ऐसा लग रहा है कि इस आई मेकअप में जान आ रही है। तो हमें ना ये टैलेंट होना चाहिए कि कहीं पर अगर हमसे गलती हो जाती है, हमारा काम ख़राब हो जाता है, तो हम उसको सही कर सकें, ठीक है। अब देखो धीरे धीरे ये जो कलर है ना, ये यहाँ पर थोड़ा सा मर्ज हो रहा है, लेकिन मर्ज के साथ साथ ये ना फीका भी हो रहा था और मुझे तो चाहिए था एकदम कलरफुल। तो अब देखो जैसे वापस मैंने ये काजल अप्लाई करी तो फिर वही है कि यहाँ पर ये मर्ज नहीं होगा, ब्लेंड नहीं होगा और ऐसे में जो इसकी लाइंस दिख रही थी। लेकिन इस काजल की मैं बहुत तारीफ़ करना चाहूँगी जिसकी कंपनी का ये जस्ट गोल्ड कंपनी का है, अमेजिंग काजल है, अमेजिंग। फिर मैंने क्या किया कि मेरे पास ना स्विस ब्यूटी की ये एक सिमर पैलेट थी, इसको लिया मैंने सेम कलर में और इसके ऊपर अप्लाई कर दिया कुछ इस तरीके से। और फिर जो मेरा आई मेकअप लग रहा था ना, एकदम दिल खुश हो गया मेरा। ऑरेंज कलर इसमें इतनी प्यारी फिनिशिंग डाल रहा था, ये देखो। और फिर मैंने ना जस्ट गोल्ड का ये लाइनर लिया, जेल लाइनर लिया और इस तरीके से आउटर कॉर्नर से विंग बनाऊंगी, क्योंकि मुझे ना विंग्ड लाइनर लगाना बहुत ज़्यादा पसंद है। आप लोगों ने देखा होगा ना मेरी वीडियोस में ज़्यादातर विंग्ड लाइनर ही होते हैं। और देखो बिना टेप के भी मैंने कितना प्यारा विंग बनाया है। जैसे कि मैंने आप लोग को एक वीडियो में बताया भी होगा कि टेप के बिना मुझसे ज़्यादा अच्छा विंग बनता है, टेप के साथ ज़्यादा अच्छा विंग नहीं बनता है। और ये जो एप्लीकेटर है ना इतना अच्छा है ना, जब से मेरे पास ये एप्लीकेटर है मैं इसी को यूज़ करती हूँ। लाइनर भले ही मैं चाहे किसी दूसरी कंपनी का लगा लूँ, लेकिन मुझे ब्रशेस ब्रश यही वाला चाहिए। और अगर आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं ना तो आप इंस्टाग्राम पर जस्ट गोल्ड करके एक पेज है, वहाँ से इसको परचेज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा है। अगर आप मुझ पर ट्रस्ट करते हो तो मैं कभी भी आप लोगों को ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं बताऊँगी जिसका कि रिज़ल्ट अच्छा ना हो। एक तो ये जो लाइनर है ना बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है, देखो कितनी जल्दी लगाने में ही ये ड्राई हो जाएगा। और ऊपर से इसका जो ब्रश है, इससे तो मुझे मज़ा ही आ गया, इतना प्यारा ब्रश है। अब देखो विंग्ड लाइनर कितना प्यारा बना है, कितना ब्यूटीफुल बना है। और आउटर से ना मुझे ऐसा विंग बनाना पसंद है कि जो कि लोअर लैश लाइन तक टच हो, ऐसे नहीं कि अपर अपर साइड टच हो, जो लोअर लैश लाइन तक टच हो, मुझे वैसे लाइनर्स बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये तो अपनी अपनी चॉइस होती है, कोई किसी तरीके से वर्क करता है। इसके बाद हम मस्कारा करेंगे, फॉल्स आईलैशेस लगाएंगे और ये जो स्किन वाला काजल है ना, ये भी जस्ट गोल्ड कंपनी का है। अब मैंने आईब्रोज को थोड़ा सा फिनिशिंग दी है कुछ इस तरीके से और ये रहा हमारा प्यारा सा आई मेकअप। अब आप लोग कंप्लीट जो है वीडियो आप लोगों ने देख ली और कमेंट सेक्शन में जाओ और बताओ कि आप लोगों को ये आई मेकअप कैसा लगा यार, बताओ यार जल्दी। जब आप कमेंट करते हो ना तो मुझे इतना ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा वीडियोज़ बना।